नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस YouTube channel GK trick पे। सो आज की वीडियो में मैं आपको TGT/TET commission arts के PREVIOUS YEAR QUESTIONS करवाऊंगा। उससे पहले आपको बता दूं कि Pariksha app को डाउनलोड कर लीजिए। इस ऐप पर आपके लिए सभी जो टेस्ट सीरीज अवेलेबल है, लिंक आपको इसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। एंड यहाँ पर junior office assistant, HPTET, TGT arts, tgtnonmedical, tgt medical, TET medical, TET non medical की टेस्ट सीरीज आपको अवेलेबल हो जाएगी। एचपी पुलिस कांस्टेबल की टेस्ट सीरीज अवेलेबल हो जाएगी। एचपीजी के पावर पर करंट अफेयर्स का आपको जो है टेस्ट सीरीज अवेलेबल हो जाएगा। तो आपको करना क्या है, मैक्सिमम जो टू सेवेंटी नाइन रुपीज़ की टेस्ट सीरीज़ है, ठीक है, और फिफ्टीन से लेकर ट्वेंटी टेस्ट हैं यहाँ पे पर टेस्ट सीरीज़ में। और आपको पे करते वक्त GKTRICK50 code use करना है। क्या यूज़ करना है? GKTRICK50 code. जैसे ही आप ये कोड यूज़ करेंगे आपको फिफ्टी परसेंट ऑफ मिल जाएगा, ठीक है। तो इस ऐप का जो लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। प्ले स्टोर पे आपको अवेलेबल हो जाएगी ऐप, आप वहां से भी डाउनलोड कर सकते हैं। और GKTRICK50 code use करेंगे तभी जो है आपको फिफ्टी परसेंट का ऑफ मिलेगा। पहले जो है ज्वाइन करने से पहले मॉक टेस्ट को ज्वाइन कर ले, वो फ्री ऑफ कॉस्ट है आप, आपको, आपके लिए। आप वहाँ पे देख सकते हैं कि किस तरह की टेस्ट सीरीज़ आपको अवेलेबल होगी। तो मैं मॉक टेस्ट जो है पहले ज्वाइन कर ले, उसके बाद ही जो है टेस्ट सीरीज़ लें। तो यहाँ पे हम फर्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन है, भीमबेटका बेटका की गुफाएं यूनेस्को द्वारा कब विश्व धरोहर घोषित की गई? तो देखिए भीमबेटका की गुफाएं, भीमबेटका की गुफाएं जो है आपकी मध्य प्रदेश में है और यूनेस्को जो है विश्व धरोहर साइट्स घोषित करता है। United Nations Educational Scientific Cultural Organisation. Headquarter जो है इसका वो पेरिस में है। और इसके द्वारा भीमबेटका को कब जो है विश्व धरोहर घोषित किया गया था? वो किया गया था दो हज़ार तीन में। कब किया गया था? दो हज़ार तीन में। सी ऑप्शन इसका राइट आंसर है। ये मध्य प्रदेश में है, मध्य प्रदेश। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, साइबर वैली के नाम से किस स्थान को जाना जाता है? साइबर वैली के नाम से पूछा गया है। साइबर वैली के नाम से किस स्थान को जाना जाता है या किस सिटी को जाना जाता है? वो जाना जाता है आपका चेन्नई को। सी ऑप्शन इसका राइट आंसर है। तिरुवनंतपुरम, यहाँ पे इसको हम टेक्नो पार्क बोलते हैं, ठीक है, टेक्नो पार्क। नोएडा डीएलएफ बोलते हैं इसको। और ये दिल्ली जो है आईटी पार्क है। क्या है? दिल्ली आईटी पार्क है, ठीक है, ये आपको याद रखना है। तो साइबर वैली आपकी चेन्नई है और सिपकोट वैली भी आपकी चेन्नई है। सी ऑप्शन इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, कौन सा हिंदू पर्व थारू जनजाति के द्वारा शोक पर्व के रूप में मनाया जाता है? एक थारू जनजाति है, वो किसी पर्व को, हिंदू पर्व को शोक पर्व के रूप में मनाती है, वो कौन सा पर्व है? तो आपका दीपावली जो है वो शोक पर्व के रूप में मनाती है। बी ऑप्शन इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, इनमें से किस भाषा की लिपि देवनागरी नहीं है? यहाँ पर कुछ भाषाएं लिखी है, उनकी लिपि जो है वो देवनागरी नहीं है। तो यहाँ पे मैं आपको बता दूं कि हिंदी, मराठी और नेपाली, इनकी जो लिपि है वो देवनागरी है, लेकिन तेलुगु भाषा की लिपि जो है वो देवनागरी नहीं है। तो बी ऑप्शन इसका राइट आंसर होगा। देखिए कल भी मैंने एक लेक्चर लिया था, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस थे उसमें भी, तो अगर आपने नहीं देखे हैं तो आपको ऊपर यहाँ पर आई बटन दिखेगा इस तरह का, इस, इस तरह का, वहाँ पर आपको सजेस्टेड में इस तरह से कॉलम आ जाएगा, वहाँ पर आप देख सकते हैं, उस पर क्लिक करके आप देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, इनमें से कौन सी पहली रंगीन फिल्म है? यहाँ पे तीन चार फिल्में दी हुई है, इनमें से कौन सी पहली रंगीन फिल्म है? तो पहली रंगीन फिल्म पूछी गई है वो थी आपकी मुगले आजम। कौन सी थी? मुगले आजम। सी ऑप्शन इसका राइट आंसर है। हरीश चंद्र मूक फिल्म, यानी कि बिना बोल आवाज़ वाली फिल्म जो है मूक फिल्म है हरीश चंद्र, ये 1913 में आई थी। और पहली पहली जो बोलती फिल्म थी वो 1931 में आई थी, जिसका नाम था आलम आरा। तो पहली रंगीन फिल्म कौन सी है आपकी? मुगले आजम। सी ऑप्शन इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, पावन का संधि विच्छेद क्या होगा? पावन का संधि विच्छेद पूछा गया है, तो पावन का संधि विच्छेद होता है पौ जमा अन। क्या होता है? पौ जमा अन। इसमें दो स्वर लग, स्वर लगे हैं, औ और अ, ठीक है, इससे मिलकर क्या बनता है? पावन बनता है, ठीक है, तो बी ऑप्शन इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, करुणापूर्ण में कौन सा समास होगा? देखिए करुणापूर्ण, इसका विग्रह करेंगे तो करुणा से पूर्ण होता है, ठीक है, तो से कहाँ आता है? कर्ता ने कर्म को करण से के द्वारा संप्रदान को ले अप्रदान से जुदाई। तो कारक चिन्ह में आपका से से आता है, तो कारक चिन्ह कहाँ यूज होते हैं? तत्पुरुष समास में। ए ऑप्शन इसका राइट आंसर है। कर्ता ने कर्म को करण से, ठीक है, अपादान से जुदाई, ठीक है, तो यहाँ पे आपको याद रखना है करुणा से पूर्ण, ए ऑप्शन इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, इनमें से किसका पर्यायवाची ध्वांत है? ध्वांत किसका पर्यायवाची है? तो देखिए ध्वांत को बोलते हैं हम अंधकार, अंधेरा, तमिस्रा, क्या बोलते हैं? तमिस्रा या फिर तिमिर, ये बोलते हैं ध्वांत को। तो अंधकार यहाँ पे ए ऑप्शन इसका राइट आंसर होगा। अग्नि का पर्यायवाची क्या होगा? पावक, ज्वाला, अनल, दहन, वहनी, धूम्रकेतु, कृशानु, जातदेव, आग, वैश्वानर, ठीक है। अनुपम, अनुपम का पर्यायवाची अनोखा, अतुल्य, अद्भुत, अद्वितीय, अपूर्व, अनुण। अन्वेषण का पर्यायवाची क्या होता है? शोध करना, अनुसंधान करना, खोज करना, जांच करना, छानबीन करना, पूछताछ करना, ठीक है। तो यहाँ पे ध्वांत का जो पर्यायवाची है वो है अंधकार, ए ऑप्शन इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, what is the one word substitution for that which can not be heard.
जिसको जो सुनाई ना दे उसको क्या बोलते हैं हम? तो जो सुनाई ना दे आप उसको बोलते हैं इनऑडिबल। ए ऑप्शन इसका राइट आंसर है, ठीक है। और इनक्रेडिबल क्या होता है? That can that which can not be corrected, ठीक है, जो करेक्ट नहीं, नहीं किया जा सकता या फिर जो इमेजिन नहीं किया जा सकता, ये भी बोल सकता है। इंडिस्पेंसिबल का मतलब क्या होता है? That which can not be avoided, जिसको हम अवॉइड नहीं कर सकते। गैलेक्सी क्या होती है? ठीक है, ये इरेगुलर बैंड ऑफ स्टार्स होता है, यानी कि ग्रुप ऑफ स्टार्स बोलते हैं गैलेक्सी। ए ऑप्शन इसका राइट आंसर है, that which can not be heard inaudible. Next question देखते हैं, which is the same meaning of ridiculous. इनमें से कौन सा सेम मीनिंग है रिडिकुलस का? रिडिकुलस को हम क्या बोलेंगे? असंगत, ठीक है, फुलिश बोल देते हैं, सिली बोल देते हैं, ठीक है, एब्सर्ड बोल देते हैं। तो रिडिकुलस का यहाँ पे सिली हो गया, डी ऑप्शन इसका राइट आंसर है। एब्डिकेट, एब्डिकेट छोड़ना, अबेंडन, लीव या फिर फोरसेक, अबेंडन। और पाइल क्या हो गया? इकट्ठा करना, एक्यूमुलेट, कलेक्ट, गैदर और पाइल। और एम्पल क्या हो गया? जो पर्याप्त मात्रा में हो, एडिक्वेट, सफिशिएंट, प्लेंटी, ठीक है। तो यहाँ पे जो रिडिकुलस का मीनिंग है, सेम मीनिंग ये आपका सिली है, डी ऑप्शन इसका राइट आंसर है। सो यहाँ पे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस थे, आंसर की यहाँ पे अवेलेबल है, आप इसको मिला सकते हैं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस है सारे के सारे TGT पीजीटी एग्ज़ाम के लिए, जो भी आप एग्ज़ाम दे रहे हैं या देने वाले हैं तो उन सभी के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं। तो एक बार फिर बता दूं आपको कि Pariksha app को डाउनलोड कर लीजिए। इस ऐप का जो लिंक है मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, ठीक है। यहाँ पर आपको सारे के सारे टेस्ट सीरीज अवेलेबल हो जाएंगी। GK TRICK 50 कोड यूज़ करना है तभी आपको 50% ऑफ मिलेगा। टू सेवेंटी नाइन रुपीज़ की टेस्ट सीरीज़ है, लेकिन जैसे जिस GK TRICK 50 कोड यूज़ करेंगे तो आपको वन फोर्टी रुपीज़ की ये टेस्ट सीरीज़ मिलेगी। तो अभी के लिए फ़िलहाल इतना ही, फिर मिलूंगा एक नए वीडियो, तब तक के लिए जय हिंद।